Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आपके एस एस टी एजुकेटर, आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर थ्री, और आज हम जानने वाले हैं मुद्रा और साख के बारे में। ऑल राइट, और जो है टॉपिक है आज का बैंकों की ऋण संबंधी गतिविधियां। ऋण का मतलब तो समझते होंगे, यानी कि लोन, पैसा उधार लेना। बैंक से पैसा आपको उधार कैसे मिल सकता है वो बात आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पहले क्या बात करी थी? पहले ये बात करी थी कि बैंक में आप पैसा कैसे जमा कर सकते हैं, और आज हम बात करेंगे कि बैंक से पैसा हम उधार कैसे ले सकते हैं। ऑल राइट, तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ M P board, U P board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। यानी कि मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम से पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके का कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, कोई पेड सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है। ऑलराइट, तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। तो जानते हैं कि बैंक से पैसा उधार कैसे मिल सकता है। तो सबसे पहले आधुनिक बैंकिंग प्रणाली की हम बात करें, <coughs> देखें तो मुद्रा और जमा का आधुनिक रूप आधुनिक बैंकिंग प्रणाली से जुड़ा हुआ है। अगर हम आधुनिक बैंकिंग प्रणाली की बात करें तो बैंक में होता क्या है? बैंक में दो काम होते हैं। ये है भैया बैंक, ठीक है, ये है बैंक। इसमें आप पैसा जमा भी कर सकते हो और इससे आप पैसा उधार भी ले सकते हो। क्लियर है बात? और जो पैसा आपने जमा किया है वो भी वापस ले सकते हो, और जो पैसा आपने बैंक से उधार लिया है उसको बैंक में आप जमा भी कर सकते हो, वापस भी कर सकते हो। यही काम होता है बैंक का। यही बात यहाँ पर कही गई है कि मुद्रा और जमा का आधुनिक रूप आधुनिक बैंकिंग प्रणाली से जुड़ा हुआ है। ऑलराइट, यहाँ पर एक तस्वीर आपको दिखाई दे रही होगी, एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहा होगा। ये है भाई बैंक, ठीक है, ये बैंक है। अब कौन सी बैंक है ये नहीं पता, कोई भी बैंक है मान लो ये, ठीक है। यहां से क्या हो रहा है, यहां से हम बात करें तो लोग अपना पैसा जमा कर रहे हैं, ठीक है। लोग ये जमा करता है, ये कौन है, ये जमा करता है, लोग पैसा अपना जमा कर रहे हैं और लोग धन निकालते हैं और ब्याज पाते हैं। अब जिन लोगों ने अपना पैसा बैंक में जमा किया है तो क्यों जमा किया है, कुछ प्रॉफिट तो होगा। तो दो प्रॉफिट होते हैं जमा करने वालों के, एक तो ये होता है कि लोगों का पैसा सुरक्षित रहता है और दूसरा जो पैसा आपने जमा किया है तो बैंक उस पैसे पर आपको ब्याज भी देती है, क्योंकि बैंक आपका पैसा अपने पास रख रही है, ठीक है। आप किसी को अपना पैसा देते हो तो भाई क्या फ्री में दे दोगे? नहीं, आप ब्याज लोगे। तो बैंक भी जब आपसे पैसा ले रही है, बैंक में आप पैसा जमा कर रहे हो तो ब्याज समेत लोगों को पैसा मिलेगा। यहां से जब लोग पैसा निकाल रहे हैं बैंक से तो लोग धन निकालते हैं और क्या पाते हैं, ब्याज पाते हैं, ठीक है। अब अब यहां पर देखना, ये तो हो गया एक पार्ट, जमाकर्ता वाला पार्ट। अब क्या है, अब है यहां पर कर्जदार वाला पार्ट, यानी कि इनको पैसा उधार चाहिए है किसी काम के लिए, तो ये क्या कर सकते हैं, ये पैसा उधार ले सकते हैं, यानी कि बैंक से लोग ऋण लेते हैं, पैसा उधार लेते हैं और फिर बैंक को भाई पैसा लौटाना भी पड़ेगा, ये बात तो तय है। तो लोग क्या करते हैं, लोग ऋण लौटाते हैं और ब्याज देते हैं, ब्याज समेत पैसा लौटाते हैं, ठीक है। अब बैंक का क्या फायदा, बैंक आपका पैसा जमा कर रही है और लोगों को पैसा दे रही है, बैंक का क्या फायदा? बैंक की इनकम बढ़ती है। कैसे बढ़ती है? जो पैसा आपने बैंक के पास जमा किया है ना, वही पैसा तो बैंक लोगों को उधार स्वरूप देती है और उनसे ब्याज लेती है, इंटरेस्ट के साथ पैसा जो है वापस लेती है, ब्याज के साथ वापस लेती है। तो बैंक की इनकम बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? बैंकिंग सेक्टर एक बहुत बड़ा सेक्टर है और ये हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था का टर्शियरी सेक्टर है, तृतीय क्षेत्र है, क्योंकि ये हमें क्या प्रदान कर रहा है, ये हमें सेवा प्रदान कर रहा है। तीसरे क्षेत्र को, तृतीय क्षेत्र को या टर्सरी सेक्टर को क्या कहा जाता है, सेवा क्षेत्र कहा जाता है। तो बैंकिंग क्या है, बैंकिंग एक प्रकार की सेवा है। क्लियर? तो बैंक में आप पैसा जमा कर सकते हो, बैंक से जब आप पैसा निकालोगे तो ब्याज समेत मिलेगा। बैंक से आप पैसा उधार ले सकते हो, बैंक को जब आप पैसा वापस लौटाओगे ब्याज समेत लौटाओगे। ऑलराइट, चलिए चलते हैं अब आगे।
अब क्या है, अब है बैंक के ऋण संबंधी क्रियाओं के बारे में जान लेते हैं कि बैंक की ऋण संबंधी क्रियाएं क्या होती हैं, कैसे बैंक से पैसा उधारी का काम होता है। तो बैंक लोगों की जमा राशि स्वीकार करते हैं, ये बात हमने जान ली, ठीक है। और इस प्रकार बैंक जमा के रूप में एक बड़ी राशि एकत्रित कर लेते हैं। आजकल हर एक व्यक्ति का बैंक में खाता होता है, सबके खाते में पैसे होते हैं। तो सोचो कि बैंक के पास कितना ज़्यादा पैसा जमा हो गया होगा, बहुत ज़्यादा पैसा जमा हो गया। और सारे व्यक्ति, पूरे भारत के व्यक्ति का एक ही समय में बैंक से पैसा निकाल लेते हैं कि बैंक खाली हो जाए, बिल्कुल नहीं, ठीक है। पैसा जमा रहता ही है बैंक के पास और बहुत ज़्यादा मात्रा में पैसा जमा रहता है। तो बैंक जो है जमा के रूप में एक बड़ी राशि, बड़ी रकम अपने पास इकट्ठी कर लेते हैं। फिर भारत में बैंक जमा का केवल पंद्रह प्रतिशत हिस्सा, कितना? पंद्रह प्रतिशत हिस्सा। आप ध्यान से सुनना, ये बात बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत में बैंक जमा का केवल पंद्रह प्रतिशत हिस्सा नगद के रूप में अपने पास रखते हैं, यानी कि बैंक के पास टोटल जितना पैसा आ रहा है उसका पंद्रह प्रतिशत, कितना? सिर्फ पंद्रह परसेंट पैसा नगद के रूप में अपने पास रखते हैं। ऐसा प्रावधान किया गया है, ऐसा प्रोविजन किया गया है। और ऐसा प्रोविजन क्यों किया गया है भाई? कि बैंक सिर्फ अपने पास पंद्रह प्रतिशत नगद पैसा रख सकती है, ठीक है। तो ऐसा प्रावधान जमाकर्ताओं द्वारा किसी एक दिन में, ध्यान से सुनिएगा, जो भी जमा करता है, आप हो या हम हैं या कितने भी लोग हैं, कि किसी एक दिन में धन निकालने की संभावना को देखते हुए किया गया है कि कोई भी व्यक्ति एक दिन में सारा पैसा ना निकाल पाए, क्योंकि बैंक के पास उतना पैसा रहेगा ही नहीं, पंद्रह प्रतिशत ही पैसा रहेगा, पंद्रह प्रतिशत नगद पैसा रहेगा, तो लोग एक दिन में सारा पैसा निकाल ही नहीं सकते, ठीक है। इतनी बात हो गई, ये जमा वाली बात हो गई। अब बैंक उधारकर्ताओं को अग्रिम ऋण देते हैं, बैंक पैसा उधार भी देता है, किस रूप में? लोन के रूप में देता है, और इस पर उच्च ब्याज भी लेते हैं। आपको जरूरत है पैसे की, आपने बैंक से पैसा उधार लिया, तो जब आप लौटाएंगे तो ब्याज समेत लौटाएंगे, ठीक है। फिर कर्जदारों से लिए गए ब्याज और जमाकर्ताओं को दिए गए ब्याज के बीच का अंतर बैंकों की आय का प्रमुख स्रोत है। अब आप कहेंगे बैंक को पैसा कहाँ से मिलता होगा, बैंक का क्या फायदा, पैसा ले लिया, पैसा दे दिया, बैंक के पास क्या बचा? तो देखो भाई, कर्जदारों से जो ब्याज लिया, यानी कि बैंक ने जो पैसा उधार दिया उसके बदले में बैंक को ब्याज समेत पैसा मिला, तो वो ब्याज और जमाकर्ताओं को जो ब्याज दिया है उसके बीच का जो डिफरेंस निकल के आता है, जो अंतर निकल के आता है, वो क्या है? बैंकों की आय का प्रमुख स्रोत है। वहीं से बैंक की इनकम होती है और बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। क्लियर है? <coughs> अब बताओ भाई, यहां तक कोई डाउट है, कोई समस्या, कोई सवाल? कुछ भी सवाल हो जल्दी से कमेंट करके आपको बताना है, आपके हर एक सवाल का जवाब बहुत अच्छे से दिया जाएगा। ऑलराइट, चलें आगे। चलिए, तो आज का ये सेशन भी यहीं पर खत्म होता है। हमने ये जाना कि बैंक से पैसा उधार लेने पर क्या होता है। बैंक से बैंक में अगर आप पैसा जमा करते हैं तो आपको ब्याज मिलता है, बैंक से आप पैसा उधार लेते हैं तो आपको ब्याज समेत लौटाना पड़ता है। ऑलराइट, चलिए, तो आज का सेशन यहीं पर खत्म होता है। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? और हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, Bihar board, U P board, M P board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.